नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर वेडुधर रहुतिया आप सभी जानते हैं हमारा चैनल लॉडर एंड सिविल राइड्स गाउं और गरीब छात्रों के लिए समर्पी चैनल है दोस्तों आप यदि सपने देखते हैं तो सपने को पूरा करने का दाइत भी आपका है और वो सपना यदि IS बनने का है IPS बनने का है सरकारी नौकरी प्राप्त करने का है तो आपको महत्तपूर्ण जर्र नौलेज़, करेंट फियर्स, दिन प्रति दिन जो भी घटनाए घटित हो रही है उसके बारे में आपको पैनी नजर रखनी पड़ेगी दोस्तों इसलिए स्टूडेंट के रिक्वेस्ट पर मैं यहाँ जर्र नौलेज यानि की सामान ग्यान की जो महत्तपूर्ण प्रश्ण है 2019 में ये पूछा ही जा रहा है तो उन विस्वे को लेकर जो है मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ और ये वीडियो आपके बहुत काम का है हमने एक प्रश्न पूछा है जो हम सब अन्त में बताएंगी इसका अंसर वह कोन सा जीव है जिनके 10 आखें और 10 पैर होती है एक बार और सुलेजे वह कौन सा जीव है जिनके 10 आखें और 10 पैर होती है और ये 2019 में बहुत सारे competitive exam में ये question पूछा जा रहा है चुकि इसके बारे में हाल ही में बेज्ञानिकों ने खोज निकाला है और मानो सरीर के लिए most important ये जीव है दोस्तों हम last में इसका answer बताएंगे यदि आप जानते हैं तो comments box में आप इसका answer दे सकते हैं और फिर मैं अंत में बताऊंगा कि इसका सही answer क्या है आईए देखते हैं आज का पहला general knowledge questions यहाँ पर देखिए हमपी तस्बीर किस note के पिछले हिस्से पर छपी भी होती है वो किस note के पिछले हिस्से पर छपी भी होती है पचास रुपया, सो रुपया, पांस रुपया या दो हजार रुपया किस में किस में किस में छपी भी होती है दोस्तों इसका answer आप दे सकते हैं हम आपको कुछ समय दे रहे हैं उस समय में आपको जो है इसका अंसर देना है ठीक है आईए जानते हैं इसका सही अंसर क्या है इसका सही अंसर है दोस्तों 50 रुपे के नोट में और ये हमपी का चित्र है इसी तरह से प्रकासित है इसी तरह से छपी हुई है आपको पता होगा और हम यहाँ पर चित्र दिखा दे रहे हैं और इसके बारे में कुछ नालेज भी देने की कोशिस कर रहे हैं ये हमपी बिजे नगर सामराज की राजधानी थी ये भी कोश्चन पूछा जाता है बिजे नगर सामराज की राजधानी क्या थी हमपी ये हमपी एक नगर का नाम था और अभी भी है करनाटक में तुंग भद्र नदी के तठ परिस्थित एक नगर है जो हमपी नाम से जाना जाता है कर्नाटक में तुंग भद्र नदी ये सहर जो है बसा हुआ है तीसरा जडर नालिज ये है विनेशको ने विश्व विरासत इस्थल घोसित किया है हमपी को और 2018 में मोदी जी के घोशना के बाद आर्बियाई ने 50 रुपे के नोट में इसको मुद्रित किया है दोस्तों इसका सही आंसर जो है आपको हमने बता दिया कि 50 रुपे के नोट देखते हैं दुसरा प्रशन है रानी की वाव के बारे में सही क्या है रानी की वाव ये कोश्चेन पूछा ही जा रहा है ये कोश्चेन मोस्ट इंपाटेंट है वाव के बारे में सही क्या है प्रसिद्द बावडी का नाम है प्रसिद्ध बावडी है रानी की वाव जो है प्रसिद्ध बावडी है या सिडिधार कुआ है या फिर सो रुपे के नोट पर मुद्रित है ये किसलिए फिमस है रानी की वाव रानी की वाव के बारे में सही अंसर आपको चुड़ना है दोस्तों हम आपक इसका सही अंसर जो खाय क्या है लेकिन आईए पहले रानी की वाव के बारे में जान लेते हैं ये देखिए ये है रानी की वाव इसको भी आप देख सकते हैं सो रुपे के नोट में ये रानी की वाव बहुत ही चर्चित है बहुत ही फहमस है बहुत ही famous है इसका सही answer क्या होगा और भी देख लेते हैं ठीक है सो रुपे के note में रानी की wow को जो है चित्रित किया गया है और आप इस चित्र को देख सकते हैं ये सिड़ी नुमा कुआ है दोस्तों एक कुआ है जो सिड़ी नुमा है यानि की bb सही है यहाँ पर देखे ये रानी की वाव क्या है रानी की वाव जो है उप्रोक्त सभी है ठीक है उप्रोक्त सभी है लेकिन यहां पर हम आपको रानी की वाव के बारे में बता देते हैं गुजरात राज्य के पारण में इस्थित है गुजरात राज्य के पारण में पटना भी बोलते हैं पारण में इस इसको चित्रित किया गया है और 2014 को विनेसको द्वारा 20 विरासत घोसित किया गया है ध्यान दिजेगा ये रानी की वाव यानि की कुवां सिरी नुमा कुवां है इसी को जो है बावडी कहा जाता है रानी की बावडी भी कहा जाता है और यही जो है 100 रुपेक नोट के पीछे में ये चित्रिद भी किया गया है वर्स 1963 में सोलंकी सासन के राजपूत राजा भीम दे प्रथम ये भी most important है आपके लिए प्रथम की प्रेमिल स्मृति में उनकी पत्नी रानी उदे मती ने बनवाया था कई बार कोश्चन पूछा गया है कि ये जो रानी की वाव है वो किसने बनवाया था तो आपको पता होना चाहिए कि भीम दे प्रथम की पत्नी उदे मती ने बनवाया था सोलंकी वन्स के सासत मूल रास थे ये भी कोश्चन पूछा जाता है और ये मोश्ट इंपार्टन कोश्चन है दोस्तों यदि आप एक्जामनेशन अभी हाल में देने वाले हैं बहिस्चन में देने वाले हैं तो आप इसको ज़ो है जरूर यात करके जाईएगा इसको नोडस बना लीजिएगा देखिए कोश्चन नमबर थ्री है भारती करनशी नोट पर कितनी भासा में लिखी होती है 15 भासा है या 17 भासा है या 16 भासा है या फिर 14 भासा है सायद इसको आप लोग जर्वर नौलेच में जानते होंगे लेकिन कई सारे बच्चे confused हैं कि सही answer क्या है कई लोग confused यह है कई लोग 15 मानते हैं और कई लोग 17 मानते हैं ठीक है ये तो 16 और 14 जो है ये बेकार है लेकिन हम आपको बता दें ये 15 होगा या 17 होगा ये 15 सही है या 17 सही है इसके बारे में हम details से समझने के कोशिस कर रहे हैं दोस्तों आईए देखते हैं इसका सही answer क्या है यहाँ पर हम कर रहे हैं कि इसमें जो दिया हुआ है आप ये दिमाली जे आपके पास में नोट है तो इसके जो चित्र के माध्यम से चित्र के पीछे तरव ये 15 दिया हुआ है तो क्या 15 सही है या कुछ और सही है आपको बता दे ये जो भासा दिया हुआ है असम से लेकर उर्दू तक पहला वाला जो खाय है असमी में है ठीक है असम के असमिया भासा जो खाय है और लास्ट जो खाय है उर्दू में दिया हुआ है ये भी आपको दिमाग में बढ़ जाईए लेकिन एक जो है देखेंगे यहाँ पर जो खाय है ये 500 रुपिस अंग्रेजी में दिया हुआ है इसके पहला भाग में हिंदी में दिया हुआ है यानि कि 15 दो 17 होता है कोन-कोन सी भासा है हिंदी और अंग्रेजी के अलावा देख लिजे हिंदी और अंग्रेजी के अलावा भारती नोट में 15 भासाओं का इस्तेमाल होता है कोई भी नोट, कोई भी नोट हो वो सभी में जो है हिंदी और अंग्रेजी दोनों में क्या-क्या है असमी, बंगाली, गुजराती, कंणर, कश्मिरी, कोंकड़ी, मल्यालम, मराठी, नेपाली, उडिया, पंजाबी, संस्कृत, तमील, तैल्गू और उर्दु में उसकी कीमत लिखी भी होती है हिंदी और अंग्रेजी का इस्तेमाल नोट के अगले हिस्से में होता है बाकी भासा है नेट के पिछले हिस्से पर होती है इस तरह से आपका सत्रा भासा का उलेक होगा यहाँ पर और देख लीजेगा 10,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 1946 में जब आजादी की पहले की बात कर रहा है एक हजार और दस हजार के नोट बंद कर दिये गये थे लेकिन 1954 में आजादी की बाद सविधान लागू होने के बाद 1,000 और 10,000 रुपे के नोट छापे गये थे 5,000 रुपे के नोट की भी छपाई की गई थी लेकिन 1978 में 10,000 और 5,000 के नोट को पुरी तरह से बंद कर दिया गया यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछा जाता है RBI नहीं बित मंत्राले जारी करता है एक रुपे का नोट एक रुपे का नोट बित मंत्राले जारी करता है बाकि सभी नोट रिजर बेंक आप इंडिया के द्वारा जारी किया जाता है इस नोट पर यानि कि एक रुपे के नोट पर RBI गवर्नर की सिगनेचर नहीं होता बलकि फाइनेंस सेकेटरी का सिगनेचर होता है ये भी most important है जो question पूछा जाता है देखिए रुपिया कहा कहा पर था और कितने देश में अभी वर्तमान में है बारवी सतापदी के सुरुवात में अधन, ओमान, कुवेद, बहरीन, कतर, केनिया, युगांडा, सैसल्स, मारिसस की भी करेंसी रुपिया ही थी अभी वर्तमान समय में साथ देशों में रुपिया नाम से चलता है इंडोनेसिया में भी रुपिया है मारिसस, नेपाल, पाकिस्तान और सिलंका में ये जो आपका जो साथ देश हैं, इन साथ देश में रुपिया चलता है दोस्तों ये आप जो है जरूर यात कल लिजेगा आईए next question देखते हैं दोस्तों क्या है next question ये बताईए चंद्रनंद का दुसरा नाम था चंद्रनंद नंदवंस के दस्वा पुत्र का नाम था ये नंदवंस नंदवंस के दस्वा पुत्र का नाम चंद्रनंद था चंद्रनंद इसके पहले वाले जो सासक थे नौवे नमबर के वो थे धनानन्द, धनानन्द थे, ठीक है, धनाननन्द थे, ये नन्दवन्ष के अंतिम सासक माना जाता है धनानन्द, और तो हम ये पूछ रहे हैं, चंद्रनन्द का दुसरा नाम क्या था? चंद्रगुप्त, राष्टपाल, गगनपाल और चंद्रपाल क्या है इसको आपको सही आंसर देना है लेकिन हम आपको बता दें जो इतिहास में हमको जानकारी प्राप्त होता हाला कि ये विवादित भी सह है ये चंद्रनंद, ये धनानंद के ही छोटे भाई थी यानि कि दस्वे पुत्र थे, दस्वे पुत्र और दुसरी पत्नी के पुत्र थे याद रखेगा महापत्मनंद, महापत्मनंद का नाम सिने होंगे उनके पुत्र दस थे, तो अंतिम पुत्र चंद्रनंद थे और नवे पुत्र धनानन्द थे जो सासन किये सामराज की स्थापना किया तो यहाँ पर चाणक्य ने यहाँ पर इसका नाम जो चंद्रनन्द था चंद्र लिया ठीक है चंद्र लिया और गुप्त से गुप्त काल से जो है विश्नु गुप्त से गुप्त लिया ठीक है विश उसकी मा का नाम था, ये चंद्रगुप्त के माता का नाम मुरा, तो यहां से मौर्य लिया, यानि कि चंद्र, यहां पर चंद्रनंद से चंद्र लिया, विश्णु गुप्त से गुप्त लिया, और माता से मौर्य लिया, तो इस तरह से इसका नाम पढ़ गया चंद्रगुप तो मौरी यानि कि ए आंसर सही है दोस्तों ठीक है साइद मुझे लगता है बहुती इंट्रेस्टिंग कोश्चन था इसको आप जो है अब जान गए हैं कोश्चन नमबर फाइब घनानंद मैं धनानंद नहीं पूछ रहा हूँ घनानंद किस नर्तंकी का नाम उनके काविर रचना में मिलता है घनानंद के किस नर्तंकी का नाम उनके काविर रचना में मिलता है सुजान अजान कामुकता या कामाईनी यहाँ पर घनानंद मुनसी थे लेकिन बहुत अच्छे लेखक भी थे और साती साथ इनके साहित बहुत फेमस है घनानंद जो है तो भक्ति प्रेम यानि की भगवान स्रिक्रिश्ण जी के लीला में घनानंद की जो योगदान है बहुत इंपार्टेंट रहा है और साथी साथ प्रेमी कभी थे प्रेम के उपर जो है एक बेस्याय नर्तंकी के उपर जो है वो मोहित थे तो उस नरतंगी का उपयोग बार-बार आता है उसका नाम है सुजान उस नरतंगी का नाम था सुजान जिसके कारण से घनानंद को राज राज से बाहर कर दिया गया था तो साइद आप लोग को समझ में आ गया होगा हिंदी साहित वाले इसकी अच्छी व्याख्या कर सकते हैं ठीक है आईए देखते हैं next question बताईए जी सेवन का मुख्याले कहां पर है जी सेवन का मुख्याले कहां इस्तित है ठीक है जी सेवन का मुख्याले कहां इस्तित है साथ आप लोग को जानते होंगे पहली बात तो बत लोग सभी जानते होंगे ठीक है क्या है जी सेवन में कौन-कौन सा देश आते हैं सबसे पहला नाम सबसे पहला नाम है आप लोग जानते होंगे आप जैसे पढ़ते हैं UGC UGC यानि कि United Kingdom यानि कि Britain ठीक है जर्मनी जर्मनी ठीक है तीजरा नाम जो है कनाड़ा कनाड़ा हो गया दोस्तों ये तीन नाम आप लोग जो है जान लिए अब आता है अब आता है कनाड़ा हो गया फिर इसके बाद में जर्मनी आता है जापान जापान आता है इतली इतली इसकी जो है सदस्त है इतली ठीक है उसके बाद में आता है अमेरिका और लाश्ट में आता है क्या आता है फ्रांस ठीक है ये साथ देश जो है सबसे रहीज द आर्थिक संपनता है इनके में, इसलिए developed country के नाम से जानते हैं, और ये अनापचारिक संगठन है, इसलिए इसका मुख्याले कहीं पर भी नहीं है, इसलिए इसका याद रखेगा D answer सही है, इसका मुख्याले नहीं है, और ये 7 देश कलावा, इस 7 देश में G7 में इंडिया न इठक में, साइद मुझे लगता है, ये समझ में आ गया होगा, most important question है दोस्तों, अब हम छोड़े छोड़े प्रश्न भी ले रहे हैं, ताकि आप लोग को दिमाग में रहे, किस राज में petrol का दाम सबसे कम है, साइद सभी जानते होंगे, इसका सही आंसर है, गोआ, गोआ इ ये है most important दोस्तों, ये मयान मंदिर का सहर, चिचेन इतिजा, कहां इस्तिध है, साइद आप लोग जानते होंगे, ये चिचेन इतिजा के बारे में, चिचेन इतिजा के बारे में जानते होंगे, ये चिचेन इतिजा है क्या चीज, सबसे पहले बात, तो ये जो नया, जो सा साथ अजुबे हैं नए जो साथ अजुबे का डिकलीरेशन हुआ है उसमें से सबसे पहला नाम आता है दोस्तों सबसे पहला नाम जो है चिचेन इतिजा का आता है चिचेन इतिजा और ये मयान मंदीर का सहर जो चिचेन इतिजा है वो बहुत ही फेमस हो गया है ठीक है अब य कुकूलग पिरामिड याद होगा मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ कुकूलकान पिरामिड इसके बारे में आप लोग जानते होंगे पिरामिड जो है मीछ्स्य पिरामीट नहीं ये आपका गोकुल कान ये लवाधालो है ये कुकुल कान पिरामीट बहुत फेमस है ये आप जान लिजेगा ये हजारो खंभो का हाल है यहां पर कैदियों के खेल का मैदान है और ये जो है मयान मंदीर में से सबसे बड़ा मंदीर है और ये मैक्सिवो में इस्थित है मैक्सिको में इस्थित है आप इसको जरूर याद कर लिजिएगा आएए नेक्ट कोस्टन देखते हैं दोस्तों ये आपको आश्चर्च कर देगा मानो के मुत्र में कौन से बिटामिन पाय जाता है जिसके बारे में बैग्यानिकों ने ये जानकरी प्राप्त किया है मानो के मुत्र में कौन से बिटामिन पाय जाता है बिटामिन A, बिटामिन B, बिटामिन C, बिटामिन D या इनमें से कोई नहीं क्या सही होना चाहिए दोस्तों हमको आपको बता दें कि मानों के मुत्र में C बिटामिन पाय जाता है बिटामिन C पाय जाता है ये दुसरे जानवरों के लिए बहुत ही उप्योगी है हमने सुरू में एक प्रश्ण पूछा था कि वह कौन सा जीव है जिनके 10 आखे और 10 पैर होती है ज्यान दीजेगा ये जीव आपके सामने भी दिखा रहा है ये समुद्री जीव है जैसे केचवे होता है केचवे की भाती दस पैर दस आखो वाला ये हैसरू क्रैब है हैसरू होसरू क्रैब लेकिन हम आपको बता रहे है आपको जान कर हैरानी भी होगी कि इस जन्तू ने अपने रक्त से अंगीनत मानो जीवन को बचाया है और जीवन को भी बचा सकता है भाईसर में भी हस्रू क्रेप के रक्त का रंग गहरा निला होता है ठीक है गहरा निला होता है क्योंकि इसमें कापर आधारी स्वसन रंग वर्नक होता है जिसे हेमो कीनीन कहा जाता है हस्रू क्रेप के रक्त का प्रयोग मेडिकल जगत में कई प्रकार के ड्रक्स बनाने में और पिछले कई सालों से किया जा रहा है दोस्तों आपको कैसा लगा जरूर comments लिखेगा, हम देखते हैं कितने लोग last तक देखते हैं, इसलिए हम परिशन करने के लिए यहाँ पर हमने जो खाये एक बातें आपसे comments में लिखवाना चापते हैं कि आप जो खाये ऐसा कोई चीज बताईए जो हमारे चेनल में पसंद आया चेनल में क्या पसंद आया उसके बारे में आपको कॉमेंट्स में लिखना है ताकि हम जानेंगे कि आप अंत तक देखते हैं आप अंत तक देखते हैं नहीं तो हम भी जो है आप छोटे-छोटे वीडियो बनाये करेंगे या फर्मालेटी पूरा करेंग जब आप लोग सुरू से अंतर तक देखो गई नहीं तो फिर हमारे बनाने का ओचित क्या है तो मैं आपको क्लू दे रहा हूँ आप कॉमेंस बाक्ष में लिखेगा हमारे कौन सी चीज आपको अच्छा लगता है तीक है वो चीज के बारे में लिखेगा लेकिन उसमें लास्ट में कहिएगा कि सर मैंने जो है लास्ट तक देखा है और मैंने आपके जो प्रशन है उस प्रशन का उत्तर में इस रूप में मैं देना चाह रहा हूँ इसको जरूर लिखेगा ताकि मुझे समझ में आये मैं गिंती करूँगा कितने बच्चों ने सुरू से अंतर तक देखा है